Hello guys, I welcome all of you to the our YouTube channel Gyan with Sachin. तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे जो UP POLYTECHNIC 2022 का एडमिशन होगा उसमें मेडिकल सर्टिफिकेट कैसे बनवाएं, जो स्वास्थ्य प्रमाण पत्र होता है वो कितने तरीके का होता है और वो कितने तरीक़ों से बन सकता है, यानी क्या-क्या प्रोसीजर होते हैं इसके बनवाने के, क्योंकि ये दो तीन तरीके से बनता है। तो कहीं ना कहीं उसके बारे में आपको जान लेना बहुत ज़रूरी है कि आपको कौन सा प्रोसेस बेस्ट रहेगा या आप किस प्रोसेस को फॉलो करें जिससे आप वहां पर जाएं और बिल्कुल भी दिक्कत आपको ना हो। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। कुछ चीज़ें हैं जो गलती करते हैं लोग स्वास्थ्य प्रमाण पत्र बनवाने में भी, उसके बारे में भी बात कर लूँगा, तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। और UP POLYTECHNIC counselling और एडमिशन से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम रेगुलर आपको सारी updates time to time provide कर रहे हैं। चैनल पर जो लोग पहले से जुड़े हैं उन्हें भी पता है और आप नए जुड़ रहे हैं आपको भी पता होगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और बताते हैं कि स्वास्थ्य प्रमाण पत्र कैसा होता है, ठीक है। ये देखिए मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट है कि ये हमारे फ्रेंड का नाम है, इस पर मेंशन है, ठीक है। यहाँ पर नीचे उसका सिग्नेचर है और उसके प्लेस का सिग्नेचर है और मेडिकल ऑफिसर का सिग्नेचर है। ये जो दिख रहा है आपको मेडिकल से फिटनेस सर्टिफिकेट, ये मेडिकल जो फिटनेस सर्टिफिकेट है ये इंटरनेट से वेरीफाई किया हुआ फॉर्म होता है, जिस पर आपके मेडिकल का जो अधिकारी होता है उस पर सिग्नेचर कर देता है। इसके और भी प्रोसीजर हैं जिसके बारे में मैं बात करूंगा, तो वीडियो के अंत तक आप बने रहिए। जो गलती आपको नहीं करनी है वो गलती ये नहीं करी, करनी है, जो आपके ओरिजिनल आईडी पर आपका नाम होगा उसी को आपको मेडिकल के फिटनेस सर्टिफिकेट में लगाना है, ना कि आपको बिल्कुल कोई भी नाम लिख देना है। जैसे मेरा नाम अब SACHIN KUMAR UPADHYAY है, तो ऐसा नहीं कि मैं SACHIN UPADHYAY वहाँ पर लिख दूँ, बिल्कुल एक्यूरेट नाम लिखूँगा, बिल्कुल ठीक है। बात समझ आ गई दोस्तों? तो बिल्कुल भी ये बात आपको हमेशा दिमाग में रखनी है। अब बात करते हैं कि किस तरीके से बनवाइए। तो सिंपली दो तीन तरीके होते हैं इसके। पहले तो आप अपने ज़िले के मतलब जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल होगा उसमें जाएंगे, वहाँ पर सीएमओ कार्यालय होता है, उस सीएमओ कार्यालय में आप चले जाइए, उन्हें कह दीजिए कि हमें UP POLYTECHNIC में एडमिशन लेने के लिए मेडिकल सर्टिफिकेट बनवाना है। तो वो पेपर पर कुछ चीज़ें लिख देगा, दो तीन चीज़ें बोलेगा इसका टेस्ट कराकर इसकी रिपोर्ट लाइए। तो इसका टेस्ट लग जा, जाएंगे आप कराएंगे, और दो से तीन जो आ, क्या बोलते हैं गवर्नमेंट हॉस्पिटल के जो डॉक्टर होंगे उनका सिग्नेचर होगा और उसे आप लेकर फिर सीएमओ ऑफिस में पहुंचेंगे। जैसे ही सीएमओ ऑफिस वहीं हॉस्पिटल के अंतर्गत ही होती है, मतलब उसी हॉस्पिटल में ही होती है, लेफ़्ट साइड या राइट साइड में कहीं कॉर्नर पर बनी होगी बड़ी सी ऑफिस। लाओगे आप तो एक अलग उनका पेपर होता है, उस पर आपका नाम मेंशन करके, डेट मेंशन करके, प्लेस, टाइम और पूर्ण रूप से मेंशन कर दिया जाएगा कि आप पूर्णतः स्वस्थ हो। एक तो ये प्रोसेस हो गया। दूसरा प्रोसेस आपका ये हो गया कि आप जाओगे इंटरनेट से एक कार्ड आपको फॉर्म डाउनलोड करके आओगे, उसे फिल करोगे और उसके बाद जो टेस्ट होंगे उन्हें करवाओगे और फिर सीएमओ उस पर वेरीफाई कर देगा, अपना मोहर लगा देगा, वो हो गया आपका, ठीक है। तो ये रही आपकी मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट से रिलेटेड। अब आपको गलती क्या नहीं करनी है उसके बारे में समझ लीजिए। गलती यह नहीं करनी है फ्रेंड्स कि बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो अपने क्षेत्रीय हॉस्पिटल, सीएचसी हॉस्पिटल जिसे कहते हैं, सीएचसी मतलब जैसे उनके तहसील के अंतर्गत जो हॉस्पिटल आती है, उसमें जाएंगे और एक रुपये की पर्ची लेंगे और डॉक्टर से कहेंगे सर मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट चाहिए, तो डॉक्टर उस पर पता नहीं क्या क्या लिख देगा और उसे लेकर के आप कॉलेज में एडमिशन पहुंच जाएंगे, वो उसे सीधा फाड़ के फेंक देगा। तो वो नहीं चलता एक रुपये वाली पर्ची, ठीक है। तो उसे नहीं लेंगे आपके UP POLYTECHNIC ADMISSION में। तो यह गलती बिल्कुल भी आपको नहीं करनी है। तो इस वीडियो में इतना ही था। अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करिएगा और आपको UP POLYTECHnic counselling से संबंधित सभी जानकारी के लिए इस चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, tata, love you all.